वेलकम टू सुकलाज स्टड़ी पॉइंट, आप सभी का स्वागत है, आपके पिनटूप चैनल सुकलाज स्टड़ी पॉइंट में, मैं सीवम सुकलाज आप सभी दोस्तों का हार्डिक स्वागत करता हूं, आज की वीडियो के मादधियम से हम लोग चर्चा करेंगे, नभी objective की परिक्षाव में प्रसन पूछे आते हैं तो आज का जो वीडियो और ब्सक्राइब के माणरे मेरे को सब्सक्राइब कर देсят सब्सक्राइब में आपको छिए किवरेक सुना में daha अगर और संता था नाम होगे in reasoning होता है analytic ability to work based on saute आप लोगों ने देखा वोगा वैं डिजीटल जागुरुटा हुता है कम्प्यूटर से रिलेटर जो जानकारी होती है वही होती है डिशिटल जागुरूगता ठीक है तो यही प्रस्णाब की परिछ्छा में आने वादे हैं इससे पहले आप लोगों ने देखा होगा भाई डिजिटल जागुरुकता से रिलेटेड आपके जो है चैनल पर लगबग तीन से चार वीडियो आ चुकी होंगी यह अगली वीडियो है उसी की आज की वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे बहुत ही महत्पुन मह हो चुके हैं यह चोथा चेप्टर है आपका जिसके बारे में मैंने आपको बताया था जो बेब ब्राउजिंग होता है ठीक है इंटरनेट से रिलेटर जो चीज़े होती है से इमेल क्या होता है इसके अलामा इमेल के अलामा और भी तमाम प्रकार के जो इसे सर्च इंजन जिसको आप बोलते हैं वो क्या होता है ठीक है उसका आबिसकार कब हुआ किस ने किया ठीक है तो इस सब चीज़ों को हम जानने का प्रयास करेंगे बहुत ही आसान तरीके से हम लोग समझने का प्रयास करेंगे इंटरनेट सर्विस प्रवाइडर जो होते है जिसको आई बनेगे यहाँ पर तो चलते हैं भाई बहुत ही महत्पूर महत्पूर परसनों की बारे में जान लेते हैं कि कौन-कौन से इसे परसन जो बन सकते हैं इससे पहले की वीडियो इसको आप देख लिजेगा रही बार रिजिनिंग वाली तो रिजिनिंग के लगबग 5-6 वीडिय हो जाएगा आपको समझाने का प्रियास मैं करूंगा ठीक है आईए देखते हैं पहला परसनाम की स्किन पर आचुका पड़ा-पड़ से देखेंगे सेशन को आप लोग सियर कर दीजे जितने भी लोग देख रहे हो पड़ा-पड़ से वीडियो को सियर और लाइक कर दीज किस नाम के पते पर कंप्यूटर की पहचान किया सकती है तो किस नाम के पते पर कंप्यूटर की पहचान किया सकती है डोमेन, IP, ICP या फिर FTP बताएं तो खासर के डोमेन के पते पर कंप्यूटर की पहचान किया सकती है डोमेन इसका correct answer हो जाएगा आपसन नमबर इसका A is right answer तो A option जो domain है वो एक परकार से computer की पहचान को लेकर के important है ठीक है ध्यान लखेंगे इस बात को आगे बढ़ा जाए तो ऐसे ही प्रस्ण के उत्तर को आप ध्यान लखें यही सब प्रस्ण आपसी परिच्छा में पूछे जाएंगे तो आप आसानी से बता पाएंगे domain name और IP address यह internet पर computer के पते दो प्रकार के होते मुखी रूप से एक तो होता IP address आपका ठीक है और एक होता आपका domain name ठीक है तो यहाँ पर IP address भी दिया हुआ है domain name यहाँ पर ज्यादा बेटर है ठीक है इसलिए हमने यहाँ पर यह ठीक लगाया आपको बता दू IP address जो होता है वो internet से ज जिसको IP address बोलते हैं IP address 88 bit में विभाजित होते हैं ठीक है और आपको बता दूँ इनकी संख्या 32 bit की होती है यह कुल मिला करके चार भागों बटे हुए होते हैं IP ठीक है बात करेंगर हम domain name की तो domain name जो होता है इसके अंतरगत internet से जुड़े प्रतेक host computer का address बिसिष्ट प्रक हम दिया आता है तता उसके पीछे domain name जो यह बताता है कि या किस प्रकार की संस्था या देश से related है तो domain name का उधाण है जैसे की upsc.government.in तो यह प्रकार से जो उधाण है यह domain name का उधाण है जो की तीन भागों में बाटा जाता है हलाकि इस पर हम चर्चा करेंगे तो पर दोड़ने मदद करता है हलाकि वह भी इंपोर्डेंट है लेकिन इसका और आपसा नंबर एक रखर होगा आगे देखिएगा अगला पर अच्छा इंटरनेट का अभिसकार कब हुआ था प्रस्निया भी बनता है 1986 में इंटरनेट का अभिसकार हुआ था यह बात भी ध्य है उसका नाम है ARPA उसने अलग अलग युनिवर्सिटीज के कंप्यूटरों को आपस में सुचनाओ के अधान परदान के लिए जोड़ करके इंटरनेट की सुरुआत सुरुआत में करी 1979 में लेकिन उतना भी दो तरीके से नहीं उपाया और इसमें क्या किया गया कि सामान बेक्तियों के द्वारा अधिक उप्योग में लाया जाने लगता है चोटे नेटवर्क की संख्या भी बढ़ने लगती दीरे-दीरे कई कंप्यूटर आपस में मिल करके छोटा नेटवर्क बना लेते हैं अस्थापित कर लेते हैं जिसको आप लैन बोलते हैं जब त जानने को मिल गया तो आपस में मिल करके जब एक नेटवर्क की स्थापना करते हैं तो उसी को इंटरनेट कहा जाता यह बात ध्यान लखेंगे तो इंटरनेट है क्या तो बड़े-बड़े जो वान होते हैं जो बड़े-बड़े नेटवर्क अस्थापित होते हैं उन्हीं नेटवर्क जब आपस में मिल जाते हैं तो उसी को इंटरनेट कहते हैं और इंटरनेट क्या करत है और भी चीजों को जानने का प्रियास करते हैं कि अगला परस डवलू डवलू का फुल साहें करेंसर क्या हो जाएगा इसका वर्ड वाइड वाइड देव आप सान में दिया करेक्ट एंसर हो जाएगा इसका शी आपसनद्द द्राइट आन्सर यह प्रसनाप का हंडेड पर पर निम्लेखित में से किसकी सहायता से एक कम्पूटर से दूसरे कम्पूटर पर फाइल को ट्रांसफर किया आ सकता है दाले अगला प्रसना के यू-योam चले आपनऴानी प्रिया स्थित पेज़ों को लिंक करके शंग glorih do सुचना है या वर्ड वाइड इंफॉर्मेशन का संग्रा है वर्ड वाइड है क्या वर्ड वाइड बेब जो होता है यह खासर के बहुत से बरणर्स का नाम सामिल है और उन्हीं के दोरा www का आविस्कार किया गया इसकी आविस्कार का उद्देश था पैग्यानिक खोच के लिए इसका प्रयों किया गया और डिस्टी ब्यूकिटेड रिसोर्सेज को नियमित करना था इसी करण से किया गया था और खासर के आप देखते हैं वर्ड वाइड बेब जो है ये HTML के द्वारा तयार किये गए विभिन डाकुमेंट्स का संग्रा है और सभी प्रोटोकाल तक पहुचाने के लिए वर्ड वाइड बेब एक इंटरफेस प्रदान करता जिसकी सायता से प्रियोग करता इंटरनेट क पिक्चेर, वीडियो, साउंड, पॉइंटर जैसी बहुत सारी सूचनाय होती है जो प्रियोग करता को अन बेब पेज पर तुरंत ले जाती है तो ये होता है वर्ड वाइड बेब जो बेब साइड होती है वो खासर के इसी से बनती है आगे देखते हैं अगला कोशन्स तो इसका सी करेक्टर होगा अगला परसे बेब पेज पर क्लिक करने से आन डाकुमेंट खुलता है उससे क्या कहते हैं तो बहुत सारे कभी-कभी आपने जो है जब किलिक किया होगा किसी भी अपसाइड पर गूगल या क्रोम ब्राउजर पर तो डाकुमेंट जो आप खोलना चाहरे एं उसके अलामा कुछ और खुल जाता है उसके बोलते हैं hyperlink, आपसन नम्बर इसका सी, जाएगा लेखाईगा, आगे अंगला पर्स नचले कमिनिकेशन डिवाईस का क्या उधारण क्या है इनमें से, आपसन नम्बर इसका सी, जाएगा, परसमें बिना पहचान वाले email को delete क्यों करना चाहिए बिना पहचान वाले email को delete क्यों करना चाहिए भाई आपसन नहीं दिया है तुम jail जा सकते हो आपसन भी है तुम्हें ब्यक्ति तुम्हें track करके नुकसान पहुँचा सकता है तीसरा या एक गलत आदत है और डी इसमें virus हो सकता है जिससे computer को नुकसान पहुँच सकता है इसका correct answer क्या हो जाएगा भाई बिना पहचान वाले email को delete इसलिए करना चाहिए जिससे क्या होता है कि इसमें virus हो सकता है जिससे computer को आपके नुकसान पहुंच सकता है इसलिए बिना पहचानवाले email को delete कर देना चाहिए आपसा number इसका D correct answer हो जाएगा आगे देखिएगा अगला questions आपकी screen पर आ चुका है बहुत ही जबरदस प्रस्न है बैप पर सूचना देखने के लिए क्या आवस्यक है बैप पर सूचना देखने के लिए क्या आवस्यक विया केवल मॉडम या ब्रेब ब्राउजर या डोमेन नाम सर्वर या हाइपर टेक्स्ट ब्यूवर मताएं पर सूचना देखने के लिए क्या आवसक है आपसा नमबर इसका भी करेक्टर एंसर होगा अगला परसन डैस सबसे अधिक बिरसित नेटवर्क इनमें से कौन सा यह ले यह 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 इन या इंटरनेट यहां पर गलत इस पर लिखी हुई तो यह करेक्टर आट एक होगा निया इस बाइक से अधिक बीयां नेटर्स में यह इसको पर लू JOHN कहते हैं लेकिन जब बड़े ब inquiry मिलिकर के जो है एक जाल बनाते हैं संगठन बनाते हैं समू बनाते हैं तो उसको बूलते इंटरनेट तो आप से नमबर इसका D character answer हो जाएगा इंटरनेट सबसे अधिक ब्रिस्त नेटवर्क होता है अगला परसन है HTML भासा का उपयोग निम्द में से किसे design करने में होता है बताएं फड़ा बट से बतानेगे बेपेज या .exe आप से नमबर इसका A character answer होगा आगे देखिएगा अगला परसन है इंटरनेट साइट पर सब्सक्राइब करने में में होता है जो है च्राहलर होता है या फिर नेटवर्किंग इन है कोई नहीं तो खासर के search engine में जो होता है वो क्रालर होता है आप से नंबर इसका यह एकरेक्ट answer होगा next question साब देखेंगे email मेंकौन सा protocol प्रीक्ट होता है तो email की बात किया एलेक्ट्राणिक mail जिसको बोलते है email को full farm इसकी तो इमेल में जो प्रोटोकाल प्रयुक्त होता है वो होता है FTP आप सब्सक्राइब बेसिकली जो होता है यह हम जो है जैसे पत्र वगएरा पहले लिखते थे उसी का एक परकार से बोल सकते हैं डिजिटली करण होता है इमेल के मादम से आप पत्र वगएरा या बड़े-बड लगार रखेंगे उके तो सिसी पी का फोनूर्रुप क्या है वही ट्रांसमिस्ण कंट्रोल कर ठीक है अपसट नंब बीम लभी द्याहें ट्रांसमिस्ण piece इन्टारिएर अगे देखीए भ habían सकता है अचे70 क सब्रान को याद ऻान कर लिजेगा फुलफाम वाले अगला परसना आपका है ISDN का पूर्ण रूफ क्या है फुलफाम क्या है ISDN का फुलफाम होता है Integrated Service Digital Network Integrated Service Digital Network आपसे नमबर D में दिया और उसको वान बोलते हैं वान का मतलब क्या होता है वान की फुलफाम क्या होती है वाइड एरिया नेटवर्क क्या होता है वाइड एरिया नेटवर्क आपसे नमबर करने वाला एक प्रोग्राम या एक कंप्यूटर होता है उसको बोलते हैं ठीक है आपसा नमर इसका बी करेक्ट एंसर हो जाएगा अगला प्रसाब की स्कीन पर आचुका है इंटरनेट में किस प्रोटोकाल का उप्यूग क्या आता है इंटरनेट में टी सीपी या आईपी का आता है आपसा नमर इसका एक एक एंसर होगा अगला कोर्शन से आप देखेंगे एक करण जो एलाग सिगनल स्प्राप्त कर उन्हें डिजिटल डाटा में परवर्थित करता है वह क्या कहलाता है बताएं मौडम या फिर डेमोडिलेटर या मल्टी प्लेक्सर या इनमें से क आगे देखेंगे अगला प्रसन आपकी स्किन पर आचुका इंटर्नेट एड्रेस होता है इंटर्नेट एड्रेस जो होता है एच्टी एम एल जो होता है वही होता है आपका इंटर्नेट एड्रेस तो एच्टी एम एल इंटर्नेट एड्रेस होता है आपसा नमर इसका एक एंसर होगा आगे देखिए प्रस्ण है बेब पर पहुचने हे तू डेस प्रोग्राम की आवसकता होती है ब्राउजर की यूटिलेटी की भूट की या फिर इन में से किसी की नहीं बताएं तो बेब पर उपलब्ध प्रस्ण क्या पूचा गया है प्रस्ण पूचा गया बेब पहुचने हे तू प्रोग्राम की आवसकता होती है बेब पर पहुचने हे तू ब्राउजर फिर binary या इन में से कोई नहीं तो बेप पर उपलब्द पेज जो होता है वो html में लिखा जाता है html ठीक है html में लिखा जाता है ये बात ध्यान लेखेंगे आप से नमर इसका बी करेक्टर एंसर होगा आगे देखेगा वीडियो कॉन्फरेंसिंग हो सकती है पॉंट टू-पॉंट या मल्टी पॉंट या उपरेक्ट दोनो ए और बी दोनो यह इन में से कोई नहीं तो वीडियो का कॉन्फरेंसिंग जो हो सकती है ये पॉंट टू-पॉंट भी हो सकती अफ्सेनी सका C correct answer हो जाएगा उपरग तो दोनों A and B correct answer होंगे आगे देखिएगा अगला प्रसन है इंटरनेट पर text भेजने हैं तो किस protocol का उपयोग के आता है तो इंटरनेट पर text भेजने के लिए हम लोग HTTP का उपयोग करते हैं आगे देखिएगा अगला प्रसन है इंटरनेट का पूरवड़ती है गूफर या फिर अर्पानेंट या इनमें से कोई नहीं तो इंटरनेट का पूरवड़ती है अपारनेंट ठीक है अर्पानेंट आपसन नमर इसका B correct answer होगा आगला प्रसन इंटरनेट एड्रेस संख्या में होता है बताएं मैंने आपको बता है था 32 बीट बिलकुल प्रणार होगा आपका 32 सुरुआत में आपको समझा है ठालंस अप 26 इह नम से दूसरी वेफसाइट पर मूब करने को क्या कहते हैं नेविगेटिंग बिंडो सॉपिंग मल्टी टास्किंग या फिर वर्ड प्रोसेसिंग बताएं करक्ट एंसर इसका क्या हो जाएगा तो एक वेफसाइट से दूसरी वेफसाइट पर मूब करने या जाने कि किरिया जो ह तीपी या वियर सभी व में आप से लमड़्व स करेक्टा हो जागा टीपी के लिए या उपरुख्त सभीं या उपरुख्त में किसी के लिए कि यह उ क्यूंख याप नहीं पहना है कि anxiety उ हैसे के इसक्मारक्ण फॉल्फाम ओवाद से इसका एच्टी-मल का पूल्फ क्या हम से बटाइंगे हाई पर टेक्स्ट मार्क अप लेंग्वेज बिल्कुल करेक्ट एंसर आप सभी क्या रहे हैं हाई पर टेक्स्ट मार्क अप लेंग्वेज इसका करेक्टर एंसर हो जगा होता है यह परिपोनेंट आएगा अगला कोर्शन से मैं नमनेंसे कौन ससा नहीए प्रस्ण पूचा गया है उसकान सा इन में से domain नाम नहीं है बताएं तो domain नाम इन में से कौन सा ने देखिए com जो है देखिए आप देखते हैं .com तो .com ये com लगा करके email id वोगरा बनती है तो ये भी एक परकार से domain name है government.in ये भी है परकार से gob.in या फिर ac.in ये domain name नहीं है तो इसका correct answer हो जाएगा पूछा ये गया कि कौन सा domain name नहीं है तो आप लगाओगे dev ये domain name नहीं है बाकी com gob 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 और org ये सब हैं आगे देखिएगा अगला प्रस्नाइन 1971 इस्वी में डेस package switching network पर एक paper प्रकासित किया बताएं correct answer इसका क्या हो इसने किया प्रस्नाब से पूछा जा रहा है उनीस एक्सट में किसने तो लियोनार्ड clearark ने packet जो है switching network पर एक paper प्रकासित किया लियोनार्ड clearark आप से नंबर डी करेक्ट एंसर हो जाएगा प्रस्नगला है निमन में से कौन सा पहला वांडिक ब्राउजर था बताएं पहला वाडिक ब्राउजर जो था वो था नेट इसकेप नेविगेटर आप से नंबर इसका सी करेक्टर एंसर हो जाएगा बहुत ही जबर्दस प्रस्न है आगे देखेंगे अगला को साथ की स्कीन पर आचुका है पटापट से देखेंगे वीडियो को लाइक और सीर करते रहेगा इसी प्रकार से तमाम प्रकार के प्रस्नाब के परिच्छा में आने वाले हैं उससे परिच्छाओं के तैयारी के लिए भी तरीके सुक्ला स्टी पॉइंट पर आप सब्जेक्ट के आपके कोईसंस और एंसर दिखाई आते हैं आगे बढ़ते हैं और भी चीज़े को जानने का प्रियास करते हैं अगला परस्नाब की स्कीन पर आचुका है पटापट से आप देखेंगे एक बैस्बिक बेव है जिसमें लाखों भो करता कंप्यूटर की से एक दूसरे से संबाद करते हैं जुड़े रहते हैं आपसे नंबर एक अरक्ट एंसर होगा दूसरा परस्न है बितरित सहयोगी हाइपर मीडिया सुचना प्रणाली के लिए एक एप्लिकेशन परत प्रोटोकाल इलमें से कौन सा है एच्टी एमेल जो होता है यही होता आ सब्सक्राइब तो उन्होंने अस्थापना करी थी इसकी www के अस्थापना करी थी उन्होंने 1990 में इसी के लिए वो प्रसिद्ध है ये बात ध्यान नखेंगे ठीके टिम बर्नर्स जो की एक इंजिनियर थे उन्होंने आभिसकार किया था European Laboratory for Practice Physics के इंजिनियर है ये उन्होंने किया था ये बा पर से देखेंगे इंप्रस नहीं इंटरनेट पर भेजी जाने वाली जानकारी समानता है नियमों के सेट का उप्योग करती है जिन्हें कहा जा सकता है बताएं इंटरनेट पर भेजी जाने वाली जानकारी समानता नियमों के किसके नियमों के सेट का उप्योग करती है जिन छोग तो तो सब्सक्राइब आपसा नमदर बी करेक्टरा इंसर ओनारों तो जो diamant गाएंगे द्यान रखेङे लेगा अगला पर्सने पर्थम और छोब समुदाय का नाम है वेल ठीडियों रफि कहले परता रफोकर का सब्सक्राइब को क्या है था 1991 में 1991 में आपसा नमबर B करेक्टर एंसर हो जाएगा आगे देखिएगा प्रस्था प्रस्था सामान जनता के लिए पहला ग्राफिकल बे ब्राउजर निमलकित में से कौन सा था मोजिला याहू क्रोम या फिर मोजेक बताएं सामान जनता के लिए पहला ग्राफिकल बेब ब्राउजर जो था वो कौन था वो था मोजेक आपसे नंबर इसका डी करेक्टर एंसर हो जाएगा आगे देखिएगा अगला परसन है इंटेनेट का व्यवसाई करण कब सुरू हु है वो 1995 से सुरू हुआ 1995 से आपसे नंबर इसका सी करेक्टर एंसर होगा आगे देखिएगा अगला परसन है निम्लिकित में से कौन सी पहली बेवाधारित बेव मेल सेवा की मलब सेवा थी जी मेल याहू मेल होट मेल या फिर रीडिप मेल करेक्टर एंसर इसका क्या हो देखिएगा आगे से नंबर की फाल स्यरिंग के द्वारकृटल ने पर सिरिंग के द्वार कोल दी जाेएちょ carrier हैं अगला कौचन सा टो बीकी पीडिया को कि सन में खेंटपीडिया को दोघ्जिया स्काइव पूणिम्लाज किया गया था आप सब्सक्राइब की परिछा के दिश्टी से बहुत मैत पुर्ण है इंको एकदम से डालिएगा अगला परसना है निम्लिकित में से सभी वायरलेस इंटरनेट एक्सेस नेटवर्क तकनीके हैं सिवाए एक के बताएं तो उनमें से एक कौन है जो नहीं है बाकी तीन है वाइफा इसमें से कौन तीप्रतम डाउनलोड कि परदान करता है डी एसल यह केबल मॉडएम या फिर टीवर्क तीटन करता है अगला परसनिछ होगा अगला परसने टेली फोन नाइन के मा最घम से दो कंपीटरों को जोडने वाले यंत्र का क्या नाम है पड़ा परस्या बताएंगे तो टेली फोन लाइन के माध्यम से दो कंप्यूटरों को जोडने वाले यंत्र को हम लोग क्या बोलते हैं मोडें बोलते हैं आपसा नंबर इसका एक अरेक्टर एंसर हो जाएगा यह प्रस्न इंपोरेंट है और अग अगला जो वीडियो आपका मलब की से पहले आपने वीडियो देखा होगा यह वाला साल्व माले देपर मैंने दिया था इनल्टे के बल्टें डिजिलल अवर्नस का तो इससे पहले वाला वीडियो है आप इसको देख लीजेगा बहुत महत्त पूंड है तो यह प्रस्न सब्सक्राइब और इसमें एमस एक्सल से रिलेटर बाते बताई गई इस वीडियो में तो इस प्रकार से तीन चेप्टर यह ठीक है और इसके बाद में आज का जो वीडियो था यह बेव सर्फिंग को लेकर के था जिसके बारे में आज हमने लगबग लगबग और गती है एक मिनट लगेगा एक दो तीन चार पांच और शे साथ आठ नौ ठीक है दस ग्यारा बारा तेरा चोधा पंदरा सोला सत्रा अथारा उन्निस बीस इक किस बाईस तेइस चोबिस पचीज़़गी सथाइस अठाईस तीस तीस एक तीस बतिस तैइस तैंतीस चॉंतिस सब्सक्राइब करें तो बड़ा जबादस तरीके से आप लोगों ने समझा तो इन सभी वीडियो को भी देख लीजेगा और बाकी रिजिनिंग वाले वीडियो को मैंने प्लेलिट में समाहित कर दिया तो प्लेलिस्ट आप देख लीजेगा उसमें सारी चीजे आपको जानकरी मिल जाएगी ठीक है आगे फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के साथ और उसमें हम लोग चर्चा करेंगे लास्ट चेप्टर होगा इसका साइबर सुरक्षा साइबर सेक्यूर्टी के बारे में सा त्यार हो जाएगा अगले दिन वो वीडियो की लाइब क्लास होगी तो आप उसके लिए त्यार हो जाएगा ठीक है धन्यबाद मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जहिंजा भारत आप सभी का बहुत-बहुत धन्यबाद हमारे से जोड़ने के लिए ऊसी प्रकार से उपना प्यार हमें सर बना रंखेंगे तो ब अगर आप ब्छे में बिकॉम में सभी कि देश्टी से यह लक्ष्यर बहुत ही महत्मूर है तो आप लोग इसी प्रकार से त्यारी करते रहें सभी का बहुत-बहुत धन्यबाद फिप्त समेस्टर इंग थृट